Hello dear student, welcome to channel iPaperclasses. तो कैसे हो आप सभी लोग? चलिए दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए एक अपडेट जो मैंने दोस्तों आपको पहले भी प्रोवाइड करा चुका था, तो आज दोस्तों मैं उसको रिमाइंड करने जा रहा हूँ, ठीक है ना। आपकी DRDO में दोस्तों आपकी जो वैकेंसी आई हुई है, ठीक है, उसके रिगार्डिंग दोस्तों आपका सेशन है और कंप्लीट सेशन में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि दोस्तों आज है सात नवंबर। क्या है दोस्तों आपकी सात नवंबर है और इसका दोस्तों टाइम दस बजे से स्टार्ट हो चुका है इसको फॉर्म को फिलअप करने का, ठीक है। तो चलिए दोस्तों सेशन पे आपके एक मोस्ट इंपोर्टेंट अपडेट आ चुकी है एक हज़ार इकसठ वैकेंसी के साथ में। DRDO में दोस्तों आपकी वैकेंसी निकली हुई है एडमिन एंड अलाइड की। किसकी दोस्तों आपकी ए एंड एन पोस्ट है, कैडर ऑफ है DRDO, यानी कि दोस्तों कौन सा आपकी DRDO जो सेंटर है उसमें दोस्तों आपकी एडमिन और अलाइड की पोस्ट निकली हुई है सीपीटीएम टेन के थ्रू, ठीक है ना। और इसमें दोस्तों आपकी मोस्ट आपकी दोस्तों जबरदस्त आपकी वैकेंसी है, ठीक है। अब देखते हैं दोस्तों इसमें क्या क्या आपका इसमें क्राइटेरिया, एलिजिबिलिटी, ऑनलाइन एप्लीकेशन आज से ही स्टार्ट है और इसके दोस्तों एग्जाम डेट क्या रहेगी, निगेटिव मार्किंग क्या है, कौन कौन सी पोस्ट है। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं सेशन को। और स्टार्ट करने से पहले आपसे यही रिक्वेस्ट है क्या कि आप सभी लोग जो भी स्टूडेंट्स इस फॉर्म के अप्लाई कर रहा है या चैनल पर नई नई वैकेंसी की अपडेट चाहता है तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है ना। यही आपसे रिक्वेस्ट है बस। देखिएगा आपकी स्क्रीन पर है essential qualification for recruitment EQR and other essential qualification OER, ठीक है ना। कुल मिला के दोस्तों मैं आपको बताने जा रहा हूँ कौन कौन से लेवल पर इसमें दोस्तों पोस्ट है और किस तरीके की है और कैसे कैसे आपको फॉर्म को फिलअप करते जाना है, ठीक है। पे लेवल सिक्स सबसे पहले दोस्तों आपकी पे लेवल सिक्स में दोस्तों आपका सेवन पे कमीशन के बेस के पर पोस्ट कोड दोस्तों आपकी यहाँ पे लिखा हुआ है कि तीन सौ एक पोस्ट कोड है। पोस्ट का नाम लिखा हुआ है जैसे जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर, और यहाँ पे इसेंशियल क्वालिफिकेशन तो आपकी चाहिए दोस्तों योग्यता उसके हिसाब से, और ओ ई आर मैं आपको बता चुका हूँ अदर क्या दोस्तों अदर क्या चाहिए, और एज लिमिट और क्लासिफिकेशन किस तरीके की पोस्ट है, ठीक है भाई। देखते हैं इसमें स्टूडेंट्स क्या दे रखा है। जेटीओ की अगर दोस्तों आप पोस्ट कोड तीन सौ एक के हिसाब से भरोगे, जेटीओ जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर की पोस्ट भरते हो आप सभी लोग, ठीक है, जो इसकी क्वालिफिकेशन मास्टर डिग्री रखता है और उसके पास में दोस्तों मेन सब्जेक्ट के रूप में इंग्लिश या फिर हिंदी होना बहुत कंपलसरी है, यानी कि बहुत जरूरी है, ठीक है, as a degree level. Clear होगा? हाँ भाई हो चुका क्लियर। तो ऐसी दोस्तों आपकी मास्टर डिग्री और ऐसी दोस्तों आपकी हो जाएगी बैचलर डिग्री। बैचलर डिग्री में दोस्तों आपका Hindi and English as a main subject होना आपके पास में बहुत जरूरी है, या फिर या फिर दोस्तों आपके पास में कोई ऐसा डिप्लोमा सर्टिफिकेट जिसमें दोस्तों आपको क्या है एक ट्रांसलेशन का हो, समझ रहे हो ना, ट्रांसलेशन का हो, वो भी हिंदी और इंग्लिश का एज अ मेन सब्जेक्ट के रूप में आपके पास में एक सर्टिफिकेट हो, या फिर आपने दो साल का एक्सपीरियंस कर रखा हो दोस्तों translation work from Hindi in English and vice versa in a central and state government's office, समझ में आ गया, including government of India undertakings, ठीक है ना। या फिर आपके पास में कोई इस तरीके का एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट हो जो आपके गवर्नमेंट के थ्रू प्रोवाइड प्रोवाइड हो, ठीक है। तो समझ में आ चुका है जेटीओ की वैकेंसी इस तरीके से, और इसमें दोस्तों तीस साल, ठीक है ना, मैक्सिमम एज दोस्तों आपकी इसमें कितने आने वाली, तीस साल रहने वाली है, नॉट एक्सीडिंग थर्टी ईयर, तीस साल से ज़्यादा वाले वैलिड नहीं है इसमें भी और इसमें भी, ठीक है।
पोस्ट कोड 401 है दोस्तों आपकी। नेक्स्ट इसमें दोस्तों आपकी कौन सी स्टेनोग्राफर इंग्लिश टाइपिंग के भी आप पे बैचलर डिग्री आपको चाहिए किसी भी इसमें। और स्किल टेस्ट अदर अदर जो दोस्तों आपकी इसेंशियल इसमें उन्होंने माना था रिक्रूटमेंट, यह दोस्तों 10 मिनट में आपको 100 वर्ड टाइप करने होंगे। स्टेनो है, स्टेनो वाले स्टूडेंट सब जानते हो किस तरीके से इसको करना होता है, और 40 मिनट इंग्लिश के लिए मिलेंगे ऑन ओनली कंप्यूटर पे, ठीक है, ट्रांसक्रिप्शन में। तो समझ में आ गया। पे लेवल चार की बात कर लेते हैं। पे लेवल चार में दोस्तों आपका क्या स्केल पे है, पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेकर इक्यासी हज़ार सौ रुपये तक का इसका दोस्तों पे लेवल है। पाँच सौ एक पोस्ट कोड है और स्टेनोग्राफर की है दोस्तों आपकी इसमें ट्वेल्थ पास, ट्वेल्थ पास देख रहे हो लेवल सिक्स और लेवल फोर में अंतर यही है आपको ग्रेजुएशन और ट्वेल्थ के भी आप पे। बाकी दोस्तों वही सारा का सारा आपका डिक्टेशन लिखना आपको दोस्तों दस मिनट में अस्सी वर्ड पर मिनट के हिसाब से, ठीक है ना, और ट्रांसक्रिप्शन लिखना है दोस्तों आपका पचास मिनट में इंग्लिश का होगा दोस्तों, वो भी कंप्यूटर पे होने वाला है। अट्ठारह से लेकर सत्ताईस साल तक दोस्तों इसकी एज है। बाकी जो छूट होगी वो आपकी ओबीसी एस सी एस टी तीन साल पाँच साल वो अलग है। ग्रुप सी की पोस्ट है। एंड आगे बात कर लेते हैं दोस्तों आपकी ट्वेल्थ के भी पे दोस्तों आपकी वैकेंसी और भी है, और में दोस्तों कौन कौन सी है ये देखिएगा स्टूडेंट्स। पोस्ट कोड छः सौ एक, छः सौ दो, सात सौ एक, सात सौ दो, आठ सौ एक, इस तरीके से कौन कौन सी administrative assistant English typing A, administrative assistant Hindi typing English typing, store assistant, store assistant Hindi typing, security assistant, इस तरीके की। तो सारी की सारी में दोस्तों आपका twelfth pass, twelfth pass, twelfth pass, twelfth pass, twelfth pass, ठीक है, क्लियर हो गया। और सिक्योरिटी असिस्टेंट में दोस्तों आपके एक्स आर्मी मैन भी इसको फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से दोस्तों आप आ, इसमें जो O E R other essential recruitment जो क्वालिफिकेशन क्या मांग रखे, स्किल टेस्ट होना चाहिए कंप्यूटर पे, इंग्लिश की टाइपिंग दोस्तों आपके पास में आपको आनी चाहिए पैंतीस वर्ड पर मिनट के हिसाब से। दस मिनट का टाइम मिलेगा आपको, पैंतीस वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपको दोस्तों दस हज़ार पाँच सौ की डिप्रेशन करनी है और पाँच की depression for each word average of ठीक है ना, मतलब पाँच स्ट्रोक्स का एक वर्ड होगा उसको मतलब इतना तो करके चलना ही चलना है। इसी तरीके से दोस्तों आपको जो हिंदी टाइपिंग है उसमें दोस्तों आपकी तीस वर्ड पर मिनट के हिसाब से आपको आना चाहिए। तो क्लियर हो गया दोनों तीनों। हाँ भाई, इसमें दोस्तों आपका फिजिकल है, सिक्योरिटी असिस्टेंट वाली जो पोस्ट है उसमें फिजिकल भी होने वाला है, ठीक है। बिल्कुल ग्रुप सी की पोस्ट है, अठारह से लेकर सत्ताईस साल तक दोस्तों इनकी एक एज रहेगी। व्हीकल ऑपरेटर, व्हीकल ऑपरेटर की दोस्तों आपकी वैकेंसी है, इसमें दोस्तों आपके टेंथ पास मांग रखा है, ठीक है, टेंथ पास। फॉर्म को फिलअप करने की डेट स्टार्ट हो चुकी है, ठीक है ना, सात नवंबर से DRDO में, ठीक है ना। इसमें दोस्तों आपके तीन तरीके के इसमें एक अदर क्वालिफिकेशन मांगी हुई है। आपके पास में डीएल होना चाहिए, वो डीएल दोस्तों आपको किस तरीके से होना चाहिए कि दोस्तों आपको दो पहियों का या तीन पहियों जो वाहन होते हैं उनका होना चाहिए, लाइट हो या हैवी हो चलेगा, ठीक है ना। नॉलेज होनी चाहिए दोस्तों आपके मोटर मैकेनिज्म की, ठीक है ना, इस तरीके से। The candidate should be able to remove in a minor defect in vehicles, यानी कि दोस्तों कोई भी एक माइनर डिफेक्ट हो जाता है व्हीकल्स में तो आप hand to hand at a time इसको थोड़ा सा सोल्व आउट कर सको। एक्सपीरियंस होना चाहिए आपके पास में ड्राइविंग मोटर कार का एटलीस्ट तीन साल का, ठीक है ना, सत्ताईस साल से अधिक ना हो, ग्रुप सी की पोस्ट है, ठीक है। फायर इंजन ड्राइवर की है, फायर मैन की है दोस्तों आपकी पोस्ट, ठीक है ना। तो ये दसवीं पास है और ये बारहवीं पास है, ठीक है। आपका दोस्तों इसमें भी आपका डीएल चाहिए फायर इंजन के लिए, आपके आपको जो है ना ट्रैफिक की नॉलेज होनी चाहिए, ट्रैफिक जो होता है, ट्रैफिक वाली जो पुलिस वाले होते हैं उस तरीके की एज अ लाइक, और physical fitness capacity of strenuous duties, वो फिजिकल भी होगा, जो भी होगा इसमें आपको क्राइटेरिया आप बताऊंगा आपको, ठीक है ना। अट्ठारह से लेकर सत्ताईस साल तक इसकी एज है, physical fitness and capability perform over strenuous duty, ठीक है। ग्रुप सी की पोस्ट है आप सभी की। अब देखते हैं दोस्तों आगे जिसमें वैकेंसी किस तरीके से इन लोगों ने डिफाइन कर रखी है। तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ पोस्ट कोड के हिसाब से आपके दोस्तों जो पोस्ट नेम है S C S T O B C, sorry मैं इसको थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ, ठीक है ना, जिससे आपको दिख जाए। S C S T O B C E W S U R total, total कितनी कितनी पोस्ट है, कौन कौन से आपकी पोस्ट कोड के हिसाब से, ठीक है। मेरे को दिख रहा है दोस्तों आपकी दो सौ पंद्रह पोस्ट है आपकी दोस्तों किसमें, स्टेनोग्राफर इंग्लिश टाइपिंग आपकी, ठीक है ना, स्टेनो वाले में, ठीक है ना, इंग्लिश टाइपिंग में। और ढाई सौ पोस्ट है दोस्तों आपकी एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट में, ठीक है ना, जो मैक्सिमम पोस्टों की बात कर ले रहा हूँ। ये आपके दोस्तों पोस्ट कोड स्टेशन है, कहाँ कहाँ पे दोस्तों आपको पोस्टिंग मिल सकती है, उनका क्लैरिफिकेशन मैं पहले भी करा चुका हूँ। और नीचे लिख भी रखा है कि जैसे ए वन करके लिखा होगा जैसे दिल्ली, बी वन करके लिखा होगा बैंगलोर, इस तरीके से, डी वन करके लिखा होगा दोस्तों मथुरा, इस तरीके से, ठीक है ना। तो बिल्कुल आपको समझ में आ रहा होगा सब कुछ, ठीक। तो आप अपनी एलिजिबिलिटी के हिसाब से एक हज़ार इकसठ पोस्ट है, फॉर्म को फिलअप कर लेना। एक सौ पैंतालीस ये हो गई दोस्तों, एक सौ चौंतीस ये हो गई, बाकी दोस्तों एक सौ तेईस ये हो गई। तो जो ज़्यादा से ज़्यादा वैकेंसी है लगभग लगभग इसी में ही है, चार पाँच जो आपकी ये है, ठीक है। तो आपके लिए दोस्तों वैकेंसी आ चुकी है DRDO में, और दोस्तों बाकी आप सभी लोग अपनी एलिजिबिलिटी के हिसाब से इस फॉर्म को फिलअप करोगे, ठीक है। आगे देखते हैं स्टूडेंट्स, आपका दोस्तों एज लिमिट है, और आपका दोस्तों जो भी आपकी एज लिमिट में दोस्तों क्या होती है, रिलैक्सेशन होता है, वो आपका है वैलिड है इसमें, ठीक है। बाकी पोस्ट कोड ऑफ स्टेशन ये पे लिखा हुआ है दोस्तों, B one for Bangalore, oh sorry Balasore, B two Bangalore, इस तरीके से, ठीक है ना। एंड आगे क्या दे रखा है दोस्तों इन्होंने इस तरीके का, और बाकी आपके लिए कौन सी क्वालिफिकेशन, कौन सा कुछ क्या इंपॉर्टेंस है उसको देख लेते हैं। बिल्कुल रिलैक्सेशन है इसमें यहाँ पे इंक्लूड कर रखा है, reservation and relaxation of benefits, ठीक है ना, reservation and relaxation of benefits किस किस तरीके से वो आपका दिखा रखा है इन लोगों ने, ठीक है। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी का वो आठ लाख वाला होता है मैटर, वो सब कुछ, ठीक है ना। एज रिलैक्सेशन यहाँ पे है आपका, ठीक। किस तरीके से फॉर्म को फिलअप करोगे सब कुछ इसमें इंक्लूड है, इसकी pdf आपको मिल जाएगी telegram channel iPaperclasses से। बाकी दोस्तों किसी भी तरीके की अगर क्वेरी हो तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं। Application for a multiple post, आप जो है ना एक से अधिक पोस्ट के लिए फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो, बट उसके रिस्पॉन्सिबिलिटी आपकी होगी, क्योंकि दोस्तों आपका एग्जाम हो सकता है कि किसी भी एक डेट में एक ही शिफ्ट में दोनों एग्जाम हो गए तो वो जिम्मेदारी आयोग की नहीं आपकी होगी, ठीक है। एंड then second number पे दोस्तों आपका दे रखा है कुल मिला के जो जो आपका होने वाला skill and physical fitness capability test where wherever applicable, ठीक है ना। किस तरीके से for the post of vehicle operator, उसमें दोस्तों आपका होगा टायर टू, ये दे रखा है किस किस में पोस्टों में होने वाला है, ठीक है ना। And then to pass the typing test, जो आपकी दोस्तों एडमिनिस्ट्रेटिव असिस्टेंट, स्टोर असिस्टेंट वाली है, उसमें दोस्तों आपका टाइपिंग होगा। बिल्कुल आप सभी लोगों को मैं बता के आया ही हूँ, ठीक है ना। ओ ई आर वाली जो आपकी दोस्तों एक अदर क्वालिफिकेशन थी उसके हिसाब से उसमें टायर टू भी होगा, ठीक है ना। दो, दो टायर में आपका कंप्लीट एग्जाम हो रहा होगा, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों, इसमें जो आपका एक फिजिकल मांग रखा है, फिजिकल दोस्तों आपका फिजिकल मेजरमेंट जो दे रखी है स्टूडेंट्स इन्होंने, हाइट आपको चाहिए कम से कम दोस्तों आपकी एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और चेस्ट होनी चाहिए इक्यासी सेंटीमीटर फॉर मेल पर्सन, ठीक है ना, एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर फीमेल और दोस्तों चेस्ट नॉट अवेलेबल, ठीक है। समझ में आ गया सब कुछ। बाकी दोस्तों और इम्पोर्टेंट इसमें क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सबको मैं बता ही चुका हूँ, बिल्कुल आपकी स्क्रीन पर सब कुछ, ठीक है ना। और इसमें दोस्तों आपको द फॉलोइंग डॉक्यूमेंट्स इसके अंदर मस्ट भी, कौन कौन से आपको डॉक्यूमेंट्स इसमें चाहिएंगे, E Q R, essential qualification, tenth class, twelfth class certificate, bachelor degree certificate, master degree, जिस भी पोस्ट के अप्लाई कर रहे हो। फोटोग्राफ चाहिए दोस्तों आपका, ठीक है ना, वो तीस दिन से पुराना ना हो, इसमें लिख रखा है इन्होंने, मेंशन कर रखा है, ठीक है ना। सिग्नेचर होना चाहिए प्लेन व्हाइट पेपर पर, आइडेंटिटी प्रूफ में आधार कार्ड चल जाएगा, passport, voter ID, PAN card, आप सभी लोग इसके भी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो, ठीक है। एंड आगे एप्लीकेशन फीस इसमें दोस्तों कितनी लग रही है, मात्र सौ रुपये लग रही है दोस्तों इसमें एप्लीकेशन फीस। बाकी दोस्तों एस सी एस टी के लिए कोई भी फीस इसमें नहीं है, ठीक है। एंड आगे देखते हैं दोस्तों mode of online application fees को आप जमा कर सकते हो। एग्जामिनेशन सिटीज एंड सेंटर आप अपने हिसाब से भरोगे जो आपके नियर अबाउट होगा, ठीक है ना। कोलकाता वाले स्टूडेंट कोलकाता में ही भरेंगे, ना कि दोस्तों आगरा में भरेंगे। आगरा वाले आगरा में भरेंगे और नासिक वाले नासिक में भर रहे होंगे। बिल्कुल सब कुछ क्लियर है आप सभी लोगों का। तो देखते हैं दोस्तों मेडिकल स्टैंडर्ड भी होगा आपका, फिजिकल भी एंड्योरेंस टेस्ट हो रहा होगा दोस्तों आपका, फीमेल का भी है और अदर रिलैक्सेशन भी है। सब कुछ इन्होंने इंक्लूड कर रखा है अच्छे तरीके से। आप सभी लोग फॉर्म को फिलअप कर लेना। सात नवंबर से इसके दोस्तों स्टार्ट हो चुकी है आज से, ठीक है। साथ ही में दोस्तों आपकी कोई भी प्रॉब्लम्स हो तो आप कमेंट्स कर देना, जो भी लग रहा हो आपको, ठीक है ना। सिलेक्शन प्रोसेस मैंने आपको बता ही दिया इसमें किस तरीके का रहने वाला है। दो बेसिस पे आपका एग्जाम होगा, tier one CBT and tier two skill and physical fitness capability test. तो दो तरीके से होने वाला है। अब जान लेते हैं दोस्तों इसका जो सिलेबस है, एग्जाम पैटर्न है, वो क्या दे रखा है इन लोगों ने, ठीक है भाई। इसमें आपके दोस्तों टायर कितने होने वाले, दो होने वाले हैं, क्लियर कर चुका हूं, ठीक है। साथ ही में mode of type examination, post code और scope of examination, maximum marks और ड्यूरेशन कितनी लगने वाली है एग्जाम में। तो सीबीटी है आपका दोस्तों फर्स्ट प्रोविजनल सिलेक्शन फर्स्ट। इसमें मैं आपको बताऊंगा वन का मतलब क्या है, इन्होंने यहाँ पे दे रखा है, ठीक है ना। ऐसे टू का मतलब क्या है, टू भी बताऊंगा आपको, ठीक है। क्वालिफाइंग नेचर का है। पोस्ट कोड तीन सौ एक आपकी थी दोस्तों, कौन सी, J T O I think, ठीक है ना, जूनियर ट्रांसलेशन ऑफिसर ऐसी कुछ थी, ठीक है। तो चालीस क्वेश्चन जनरल हिंदी के आएंगे और चालीस क्वेश्चन आएंगे दोस्तों आपके किसके, इंग्लिश के। हो चुका। अस्सी मार्क्स का आपका दोस्तों क्वेश्चन होएगा, साठ नंबर का, सॉरी साठ का मिनट का इसमें टाइम मिलेगा।
तो मैक्सिमम मार्क्स दोस्तों आपके 80 हैं इसमें और 60 मिनट में आपको ये करने हैं, ठीक। ऐसे दोस्तों आपकी जितने भी पोस्ट कोड है यहाँ से लेके यहाँ तक, इनके लिए दोस्तों आपको 75 क्वेश्चन मिलने वाले हैं। इसमें मैथ्स होगा, रीजनिंग होगी, या जनरल अवेयरनेस है और इंग्लिश है, ठीक है। चार सेक्शन है इसमें। 75 क्वेश्चन मैक्सिमम मार्क्स, 75 मतलब ये 75 क्वेश्चन 75 नंबर के, ठीक है ना। और 60 मिनट में दोस्तों आपको ये भी करना है, ठीक। बाकी दोस्तों ऑल पोस्ट एक्सपेक्ट जेटीओ को छोड़कर दोस्तों आपका जो जो भी आपका सेकंड टायर है वो आपका होगा, और वो मात्र आपका दोस्तों किस बिहाफ पे होने वाला, क्वालिफाइंग नेचर के बिहाफ पे होने वाला है, ठीक है ना। किसके बिहाफ पे दोस्तों आपका क्वालिफाइंग नेचर होगा, ठीक है। डेस्क्रिप्टिव होगा दोस्तों आपका जेटीओ वाला होगा, ठीक है ना। ट्रांसलेशन एंड एसे 200 नंबर का आपका होगा और 2 घंटे में आपको करना होगा, ठीक है। सब कुछ क्लियर हो चुका है। Provisional selection criteria, the provisional selection based on the merit on the base of tier 1 examination depending upon the post category, ठीक है। तो आपका जो दोस्तों होने वाला है इसमें सिलेक्शन, वो टायर नंबर 1 जो आपका दोस्तों होगा एग्जाम, उसमें आपके जो मार्क्स आएंगे उसके ब्याह पे आपको क्या किया जाएगा, सिलेक्ट किया जाएगा, अ, सेकंड के लिए, ठीक है ना। मिनिमम दोस्तों टायर फर्स्ट में 40% लाना U R O B C E W S के लिए कंपलसरी है, ठीक है। बट मेरिट बनेगी ये तो कंपलसरी होता ही होता है, ठीक है ना। 40% से अबव वाले को लाना ही लाना है और दोस्तों मेरिट बनेगी तो ध्यान कर लेना दोस्तों, अच्छे खासे मार्क्स इसमें बने, बनने चाहिए, ऐसी 35% होना चाहिए। तो चलिए दोस्तों ये सब कुछ हो चुका है आपका टायर 1 का दोस्तों जो examination merit in the ratio एक रेशो आठ, number of vacancy, number of short listed candidates, ठीक है। और ये जो आपका दोस्तों फैसला होगा वो अंतिम फैसला आयोग का होगा, ऑर्गेनाइजेशन रिक्रूटमेंट जो इसको दोस्तों रिक्रूटमेंट कर रही है, depending upon on the organisation recruitment, एक वैकेंसी का 8 गुना बुलाया जाएगा दोस्तों आपके नेक्स्ट टायर 2 में, ठीक है। इसी तरीके दोस्तों टायर 2 होने वाला है, स्किल और फिजिकल फिटनेस टेस्ट है, कैपेबिलिटी टेस्ट है, wherever applicable, qualifying in the nature, qualifying nature का है वो डिपेंड करा किस पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो फॉर्म को, ठीक है ना। तो सब कुछ दोस्तों मैंने मोस्टली आपको बताने की पूरी पूरी कोशिश की है। बाकी दोस्तों अगर कोई क्वेरीज हो तो आप मुझे कमेंट्स कर देना, आपके लिए DRDO की वैकेंसी है स्टूडेंट्स, ठीक है ना। तो आप सभी लोग फॉर्म को फिलअप कर लो और अच्छे तरीके से कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे क्या करोगे स्टूडेंट्स, कमेंट्स कर दोगे। तो चलिए दोस्तों गुड बाय, मिलते हैं अपने नेक्स्ट सेशन में।